आगामी 20 जून को मुख्यमंत्र योगी आदित इनाथ द्वारा चंपा देवी पार्क में विशाल जनसभा को संबोधित किया जाएगा जिसको लेकर भाषपा चेट्रिय अध्यक्ष सहजाद अंदर राय के निर्ट तुमें सरकिट हाउस इस्थित एनेक्सी भवन सभागार में पददिकारियों योमकारे करताओं के साथ बैठक की गए बैठक में जनसभा को सफल बनाने वा मोधी सरकार के सफल नौवर्ज के कारेकाल को जन जन के बीच ले जाने वा आगामी लोकसभाचनाओ के संखनाद को लेकर विस्त रूप से चर्चा की गए बैठक में महापौर जॉक्टर मंगलीज सिर्वास्तो महारगर अध्य शुराजिस कुपता वरिष्ट नीता जनारदन तिवादी सहित बड़ी संक्या में भाश्वापादिकारी वाकारी करता मौझूट रहे इस संबन्द मीडिया कर्मियों से बात करते हुए सदर सांसत अविक्षन सुकला वा भाश्वापाद शेत्री अध्यक्ष सहजानंद राए नहीं पताया अध्यक्ष ने जो बोला जो उड़्जा का प्रवाध कारकरताओं में हुआ है यह बहुत ही काबिले तारीफ है बहुत प्रसन है सारे कारकरता और 20 तारीकों अध्यक्ष रैली होगी उसका शंखनाता अध्यक्ष जी ने कर दिया बड़ा आनंद आया हमारे साथ जनारदन भीया भी हैं जनारदर तिवारी जी तो इनकी पर जम्यदारी है सारे कारकरतों ने कहा है कि 20 को कहती हासी क्रेली होगी आज के समवाद से सब में एक अलग ही उर्जा का प्रवा हो गया 24 का भिगुल फुका गया जिसको कहते है अब आप सब पहले से विधित है भारती जनतापार्टी संपर्क महा वियान हमारे देश के नहीं दुनिया के स्VRM Foundation मानी नरेज मोडी जी के सफलतम ौर्सपूर्ण होने पर भारती जनतापार्टी संपर्क महा वियान के तहत अपने अलग-अलग फेज में कारिकमों को उनूने तै किया था लास्ट फेज में भारती जन्ता पार्टी ने सभी लोगसभा अस्तर पर एक रैली का आयोजन किया है अब वीज तारिक को इस लोगसभा की रैली दिग्विने जानात पार्क में फूज महराजी इसको संबोधित करेंगे उसी के संदर में ये हमारे लोगसभा अस्तर की बैठक रही है सभी कारकरताओं को हमने रैली में आने वाली संख्या और व्योस्था के लिए दिशा निर्देश दिया है मुझे आसा और विश्वास है कि एक एक कारकरता प्रांट प्रांट से लग करके 20 तारिक के होने वाली संपर्क महा अभियान रेली को एक इतिहासिक रेली बनाएंगे